संजगर्थी मम यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आपने काली चना की रेस्पी को तो कई वर बना कर खाया होगा लेकिन आपने हरी चनी की रेस्पी को नहीं खाया होगा आज हम बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी और एकदम नए तरीके से हरे चने की रेस्पी बनाएंगे खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी वह बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी एक कप हमने हरे चने को ले लिया है सबसे पहले हम इन चनी को मिक्सी के जार में डालके बार इक पेश्ट बना लेंगे आपको इसमें पानी नहीं डालना है बगर पानी के ही दीरे-दीरे मिक्सी को चलाते हूगे इनको बारिक पीश लेना है कि अब हरी के जालं किस चलाज मिक्सी टाइब कर लिएंग डीया है कि बड़ि ग्वजर को एंद भाडु मिर्च जो टोकड़ा मकंत कर लिए है और एक छोटी प्याच को भी हमने छोटी छोटी टुकड़ामा कट कर लिया है इसकी अलावा यदि आपको कोई और सब्जी डालना हो तो आप इसमें और सब्जी भी डाल सकते हैं जैसे वैल किया हुआ आलू और सिम्ला मिर्च हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे नमक हमें इसमें पहुच जातंग नहीं डालना है थोड़ा सा ही डालना है नमक डालने के बाद इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे तर व्रण के लिए हम इसमें छोड़े चम्मत से दो चम्मत बेशन डालने से अच्छे से बेशन डालने से हमारे शाप समें अच्छे से बाद डालने साव omuri साथी चीजें अच्छे से मिघ्स चुकी हैं जेखर आई कि करते हैं यह इछनimesं करते हैं और नियुक्ष नाल Mia सिर्फ आ यह नहीं कुछ नहीं डाला है तो आउने में सब्सक्राइब Mutantsy नमक दला है जब प्याज में नमक दल जाता है तो जो हमारी प्याज पानी छोड़ने लगती है जो हमारा पेष्टे वह गीला भी हो सकता है अब हम इसके तुरंथी नास्ता बनाना चालू करेंगे हमारा तेल भी अच्छे से गरम हो चुका है Isमें हम चम मस्तरी लिय豆 चोड़ी बर्श डालते जाएंगे और हमारी अच्छे से पकोरी बनकर तयार हो जाएगे हमें इनको मेडियम गर्ष पर ही साइगना है तब ही हमारी अंदर तक अच्छे से सिक्का सैयाद होए एक बार में हमारी कढ़ाई में जितने आचुके हमने उतने ही डाल दीगे हैं हमें तुरंत ही चम्मस से इसको चलाना लई है उपर से थोड़ा थोड़ा सा हमें इस तरीके से तेल डाल देना है जिसके जो हमारी नास्ता है वो दोना साइड थोड़ा थोड़ा सिकने लगे यदि आप तुरन चम्मस से इसको हिलाना चालू कर देंगे तो यह बहुत ही सौट होते हैं, आप पे तूट भी सकते हैं की दोनों साइट हमने नास्ता को अच्छे पलट पलट के सैक लिया, कि देख हो हमारा कितना और यद्म क लका इच्वा को सुड़ूर यह बाशंख कर दियाल लूंगा में और आप मैडियम घरस मरें गारद गjat हैं देख हो हमारा सारा नास्ता अच्छे सीच चुका है हमारा हरे चने का हेल्दी नास्ता बनकर तैयार हो चुका है बच्चों को तो इस तरीके का नास्ता बहुत ही खाने में अच्छा लगता है देखो अंदर तक बिल्कु शिक कर तैयार हो चुका है बिल्कुल एकदम सॉप्ट नास्ता बनता है आप भी एक बार इस तरीके का हरे चना का नास्ता बना कर तैयार करें खाने में बहुत ही टेस्टी लगे गए इस समय हरे चने बहुत ही अच्छे आ रहे हैं आप इनका नास्ता जरूर बनाएं खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तो इस नास्ता को आप बिना चटनी सॉस के भी खा सकते हैं बिना चटनी सॉस का भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है एक दम बिलकुल सॉप्ट नास्ता बनकर तैयार होता है दोस्तो यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक उसक्राइब पनना बूले वीडियो देखने के लिए आपको धन्नमाज